Hello बच्चों, स्वागत है अपने इस YouTube channel पर। बच्चों, आज इस वीडियो में एक बार फिर से हम कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए home science यानी गृह विज्ञान के most important long question लेकर आए जो परीक्षा दी से वेरी इंपॉर्टेंस रहेगा। चलिए देखते हैं बच्चों, जो बार बार परीक्षाओं में पूछा गया है और इक्कीस फरवरी जो परीक्षा होने वाली यूपी board exam उसमें जरूर पूछा जाएगा। संयुक्त परिवार के गुण दोषों की जो है विवेचना कीजिए अथवा करके देखिए बच्चों, संयुक्त परिवार के लाभ लिखिए। दोनों में से एक करना है, चाहे इसको चाहे इसको। तो हेडिंग डालेंगे हम लोग संयुक्त परिवार से लाभ। बच्चों, संयुक्त परिवार आप लोग जानते हैं बच्चों, जिसमें पति पत्नी मतलब भाई बहन काफ़ी लोग रहते हैं, संयुक्त रूप से काफ़ी इकट्ठा होकर रहते हैं, वही संयुक्त परिवार है। ठीक है, ये बच्चों अपने बना के लिखेंगे आपको आठ नंबर पक्का ही मिल जाएगा। देखो, संयुक्त परिवार प्रथा के लाभों या कार्यों का स्पष्टीकरण विस्तार से पिछले अध्याय में किया जा चुका है, किंतु पुनरावृत्ति के लिए इसे संक्षेप में निम्न प्रकार दिया जा रहा है। नंबर एक, सभी प्राथमिक आवश्यकताओं की जो है पूर्ति। नंबर दो, व्यक्ति का जो है समाजीकरण, सुरक्षात्मक व्यवस्था। नंबर तीन, चार बच्चों सामाजिक बीमा। नौ, वर वधु पर जो है हल्का भार। ठीक है, जो है काफ़ी लोग रहेंगे तो भार हल्का हो जाएगा काम करने में। खर्च में बचत, किसी भूमि का जो है विभाजन से बचाव, समान अधिकार व कर्तव्य, संस्कृति का हस्तांतरण, विधवाओं, अनाथों व वृद्धों की जो है सुरक्षा, सामुदायिक जीवन का जो है प्रोत्साहन, पारिवारिक एकता से व्यक्ति की जो है प्रतिष्ठा, सामाजिक सहयोग की जो है भावना, सामाजिक नियंत्रण आदि। संयुक्त परिवार से हानियाँ व दोष। संयुक्त परिवार से हानियाँ व दोष क्या है बच्चों? देखो, संयुक्त परिवार से निम्न हानियाँ है। नंबर एक, देश व कला का केंद्र। आज आज के भारतीय आधुनिक समाज में व्यक्ति पुरानी रूढ़ियों से निकलकर समय के साथ चलना चाहता है। परिवार के वृद्धजन अपनी परंपराओं को छोड़ना नहीं चाहते, अतः नई और पुरानी पीढ़ी के विचारों का जो है आपस में तालमेल नहीं बैठता तथा घर का वातावरण कला व देशपूर्ण हो जाता है। माता पिता अपनी संतान को स्वतंत्रता देते हैं, बहुएं पर्दे से जो है बाहर आना चाहती हैं, किंतु पुराने लोग इसमें जो है बाधा डालते हैं। झगड़े यहीं से आरंभ होते हैं। यदि जो है घर का मुखिया थोड़ा कमज़ोर पड़ता है तो स्थिति और भी खराब हो जाती है। सास बहू देवर भाभी ननद भौजाई के झगड़े संयुक्त परिवार की जो है परिपाटी रही परिपाटी रही है। अपने पराये को भी जो है भेदभाव भेदभाव दिलों में भड़कता रहता है, कभी कभी या बहुत उग्र रूप धारण कर लेता है। व्यक्तित्व विकास में जो है बाधक। संयुक्त परिवार में कर्ता का जो निरंकुश शासन होता है, यानी जो मुखिया होता है, उसके कठोर नियंत्रण के कारण किसी को स्वतंत्रतापूर्वक कार्य करने की आज्ञा नहीं मिलती, जिससे होनहार तथा महत्वाकांक्षी बच्चों के व्यक्तित्व का जो है उचित विकास होने में बाधा पहुंचती है। सामान्य निर्धनता, यह निश्चित है कि इतने बड़े आकार वाले संयुक्त परिवार में विधवाओं, अपाहिजों, रोगियों और कम कामचोरों की जो है कमी नहीं होती, जिन्हें जो है बिना काम किए हुए अन्य सदस्यों के समान ही सभी सुविधाएं प्राप्त होती रहती हैं। दूसरी ओर कमाने वाले व्यक्तियों पर इनका अतिरिक्त दायित्व आ जाता है तथा धन का वितरण इस प्रकार होता है कि सभी की स्थिति समान रूप से निर्धनता की स्थिति हो हो जाती है। यदि यही कमाने वाले व्यक्ति को अपने एकाकी परिवार का ही दायित्व निभाना है तो उनकी आर्थिक स्थिति कहीं अधिक बेहतर हो सकती है।
कम से कम वे निर्धनता के स्तर से ऊपर उठेंगे। आर्थिक निर्भरता, संयुक्त परिवार में परिवार के संचालन का जो है पूरा जो है दायित्व कर्ता पर होता है तथा सभी की आमदनी कर्ता के पास ही व्यय की जाती है, यानी जो बच्चों मुखिया होता है। अतः सभी व्यक्ति यहाँ तक कि अन्य कमाने वाले सदस्य भी कर्ता पर पूरी तरह जो है निर्भर रहते हैं। अपनी हर आवश्यकताओं के लिए उन्हें कर्ता के आगे हाथ प्रस, प्रस, पसारना जो है पड़ता है, जिससे उनके अंदर कभी-कभी आत्मग्लानि की जो है भावना भी उत्पन्न हो जाती है। विशेष रूप से स्त्रियां व बालिकाएं तो किसी मद में अपनी इच्छा अनुसार ना तो खर्च कर सकती हैं और ना ही किसी को जो है कुछ दे सकती हैं। स्त्रियों की दयनीय स्थिति, संयुक्त परिवार में स्त्रियों की स्थिति अत्यंत दयनीय होती होती है। बाल विवाह संयुक्त परिवार की उपज है। छोटी छोटी बालिकाएं बहू बनकर ससुराल पहुंच जाती हैं, जहां उन्हें अत्यधिक शारीरिक परिश्रम, कम से कम आराम तथा रुचिहीन भोजन पर मुंह बंद करके जीवन गुजारना पड़ता है। ठीक है, उस पर भी जरा सी जो है चूक हो जाने पर सास ननद के जो है कोप का जो है भोजन भी बना बना बनना पड़ता है। कभी कभी उसकी जो है कोई त्रुटि न होने पर भी कोप का जो है शिकार होकर वह एकांत में आंसू बहाने पर विवश हो जाती है। संयुक्त परिवार में जो है बड़ों के इस आशीर्वाद दूधो नहाओ पूतो फलों के कारण ही उसके स्वास्थ्य पर जो है भी पर्याप्त प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, क्योंकि वह चाहे दूधों नहाए लेकिन पूतों वह खूब फैलती है। ठीक है बच्चों, तो ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन।